Assalam o Alaikum, welcome to my channel Sweet Doll's. आज मैं आपके साथ पाँच से छः साल की बच्ची की open chak वाली कुर्ती की कटिंग और Stitching शेयर करूंगी। और इस कुर्ती को नायरा कुर्ती भी कहते हैं, यानी कि नायरा कुर्ती की कटिंग और Stitching आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं, जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका है। वीडियो को आपने एंड तक देखना है, लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो इस कुर्ती की कटिंग, Stitching और जो इसमें जो लेसेस यूज़ होंगी, ये देखें मेरे पास यहाँ पर टिश्यू पर बनी हुई कढ़ाई वाली गोल्डन तिल्ले की लेस है स्किन कलर की। ये मेरे पास लॉन फैब्रिक है, अच्छे वाली लॉन फैब्रिक आपने लेनी है क्योंकि बच्चियों की फ़्रॉकों के लिए आप अच्छे वाली लॉन फैब्रिक ही लिया करें। यहाँ पर जो मैंने सादा फैब्रिक आपको दिखाया है वो सादा जो फैब्रिक है वो Trouser होगा, जिसकी कटिंग भी मैं आपको साथ साथ बताऊंगी इसी वीडियो में। और ये है जो प्रिंटेड फैब्रिक है, इसकी हमने कुर्ती तैयार करनी है। डबल फोल्ड फैब्रिक है जिसकी चौड़ाई 18 इंच है, लेकिन यहाँ पर हमने 15 इंच टॉप पार्ट की चौड़ाई रखनी है। तो सबसे पहले हमने इस टॉप पार्ट की लेंथ निकालनी है, तो साढ़े ग्यारह इंच पर आपने निशान लगाना है। निशान लगाने के बाद यहीं से हम कटिंग कर लेंगे। तो इस टॉप पार्ट को हम अलग कर लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ पर हमने चौड़ाई मेजरमेंट करनी है कि कितनी हमने बच्ची की चौड़ाई रखनी है टॉप पार्ट की। तो 15 इंच पर यहाँ पर मैं निशान लगाऊंगी और बंद वाली साइड पे आपने निशान लगाना है। तो उसी तरफ से हमने कटिंग कर लिया। तो ये वाला जो पार्ट निकला है फैब्रिक का, ये नेक के नीचे लगाने के लिए काम आएगा। तो यहाँ पर हमने अब टॉप पार्ट को इस तरीके से फिर से फोल्ड करना है। तो यहाँ पर फोर लेयर बन जाएंगी। यहाँ से हमने तीरे का और कंधे का मेजरमेंट करना है। तो पाँच इंच पर हमने तीरे का निशान लगाना है और छः इंच पर कंधे का निशान लगाना है। चेक फैब्रिक है तो यहाँ पर I hope आपको ये निशान नज़र आ रहे होंगे। तो कोने से गोलाई की शेप दे दी कंधे की। अब यहाँ पर हमने नेक जो है वो हमने चेपी का तैयार करना है। तो सिर्फ यहाँ पर मैंने कंधे का निशान लगाया और तीरे को तिरछा निशान लगाने के बाद हम कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। तो टॉप पार्ट की कटिंग करने के बाद अब हमने यहाँ पर बॉटम पार्ट निकालना है। तो बाकी बचा फैब्रिक जो है उसको लेंगे। चौड़ाई मैंने आपको दिखाई है अठारह इंच थी डबल फोल्ड फैब्रिक की, और यहाँ पर हमने लेंथ निकालनी है। तो अठारह इंच ही मैंने लेंथ निकाली। इसको हमने इस तरीके से फैब्रिक को डबल फोल्ड किया, यानी कि फ्रंट और बैक साइड का जो बॉटम पार्ट है वो निकालना है। तो यहाँ से हम कटिंग कर लेंगे। अब सेंटर से कटिंग करने से पहले हमने इसकी चौड़ाई कम रखनी है, क्योंकि ये फ़्रॉक हमने फुल लेयर वाला फ़्रॉक तैयार नहीं करना, ये कुर्ती हमने तैयार करनी है open chak वाली। यहाँ पर इसकी जो चौड़ाई वो हमने कम लेनी है। तो ये देखिए जो टोटल इसकी चौड़ाई है सैंतीस इंच है। तो यहाँ पर हमने तीस इंच इसकी चौड़ाई लेनी है। तो तीस इंच पर निशान लगाने के बाद यहाँ से हम कटिंग कर लेंगे।
और ये वाला जो साइड वाला फैब्रिक है इसके हम स्लीव्स तैयार करेंगे। अब इसी फैब्रिक को हमने इस तरीके से डबल फोल्ड किया और फिर से फोल्ड किया ताकि हमने सेंटर से कट करके फ्रंट और बैक साइड का जो बॉटम पार्ट है उसको अलग अलग कर सकें। तो सेंटर से इस तरीके से हम कट कर देंगे। तो ये देखें दो पीसेस में ये फैब्रिक हमने कर लिया है। इसको हम साइड में रखेंगे। अब जो बाकी बचा फैब्रिक है उसको हम लेंगे। इसको हमने इस तरीके से फिर से फोल्ड किया। तो यहाँ पर जो इसकी चौड़ाई है वो नौ इंच है और यहाँ पर हमने जो लेंथ लेनी है वो दस इंच लेनी है। ये हमने स्लीव्स तैयार करनी है, थ्री क्वार्टर हमने स्लीव्स निकालने हैं। कंधे की हम यहाँ से कटिंग कर लेंगे। जितनी फिटिंग फ्रंट से रखनी है उतनी रखकर बाकी एक्स्ट्रा फैब्रिक की हमने कटिंग कर दी। तो ये यहाँ पर हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। सेंटर से हम इस तरीके से कट लगा देंगे। ऊपर से मैंने चुनट्स डालनी है, इसलिए मैंने कंधे का हिस्सा ज़्यादा चौड़ाई में रखा है। अब जो सिंपल सादा फैब्रिक था उसको हम लेंगे और ये देखिए ये डबल फोल्ड फैब्रिक है, इसका हमने Trouser कटिंग करना है। तो ये देखिए यहाँ पर डबल फोल्ड जो फैब्रिक है अठारह इंच इसकी चौड़ाई है, लेकिन यहाँ पर हमने तेरह इंच इसकी चौड़ाई रखनी है क्योंकि छोटी बच्ची का ये Trouser कटिंग करना है। तो ये देखिए इसको फैब्रिक को मैंने ओपन किया और यहाँ पर मैं छब्बीस इंच पर निशान लगा दूँगी और यहीं से हम कटिंग कर लेंगे। छोटी बच्ची का ये Trouser है इसलिए हमें ऊपर से ज़्यादा खुला नहीं रखना है। तो ये देखें मैंने एक साइड से कटिंग करके फिर से फोल्ड करके तो फोर लेयर में कर लिया है। अब यहाँ पर इसकी जो चौड़ाई है वो तेरह इंच है और इस Trouser की लेंथ आपने अट्ठाईस इंच रखनी है। इसी में हमने पोंचे को फोल्ड करना है और ऊपर से इलास्टिक वाला हिस्सा फोल्ड करना है। अब ये देखें ऊपर वाले हिस्से से हमने डेढ़ इंच का निशान लगाना है। ये वाला इलास्टिक वाला हिस्सा होगा, यहाँ पर हमने इलास्टिक को स्टिच करना है और यहीं से हमने इसी निशान से हमने ग्यारह इंच तक निशान लगाना है। ये होगा आसन का निशान। अब इसी निशान से जो हमने आसन का निशान लगाया यहीं से हमने पौंचे तक निशान लेकर जाना है। पौंचे की चौड़ाई हमने सात इंच रखनी है। एक इंच सिलाई में आएगा तो छः इंच हम पौंचे की चौड़ाई रखेंगे। तो ये देखिए आसन के निशान से हमने पौंचे के निशान तक इस तरीके से गोलाई में निशान लगा दिया और यहीं से हम कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए नीचे से हमने इस Trouser की कटिंग कर ली है। पोंचे का फोल्डिंग वाला हिस्सा फोल्ड करके तो यहीं से हम मेजरमेंट करेंगे। हमने दो इंच पोंचे को फोल्ड किया है। तो यहाँ पर हमने टोटल जो इस Trouser की लेंथ तैयार रखनी है वो तकरीबन पच्चीस इंच रखनी है। अब ये देखें जो आसन वाला पार्ट है यहाँ से हमने ये देखें हल्की सी गुलाई की शेप दी और यहीं से हम कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से अगर आप Trouser की कटिंग करेंगे ना बच्चियों की या बड़ों की, तो जो आसन से जो Trouser फटने की या सिलाई निकलने की जो शिकायत होती है ना बच्चियों की, वो नहीं होगी। अब ये देखें जो मेरे पास ये जो Trouser में से जो कटिंग वाला पार्ट निकला था, इनको हम लेंगे इस पीसीस को।
इस पीस को मैंने ये देखिए सेंटर में सिलाई लगाकर जॉइंट कर लिया है। अब ये देखें इस तरीके से इसकी शेप आ जाएगी। इसको अच्छे से हम प्रेस कर लेंगे क्योंकि मेरे पास Trouser के साथ का फैब्रिक और बचा हुआ नहीं था, इसलिए मैंने यही वाला फैब्रिक यूज़ कर लिया। अब यहाँ से हमने ये देखें सीधा यहाँ से कट करना है। ये मैंने नेक के ऊपर डिज़ाइनिंग इस फैब्रिक की करनी है। अगर आपके पास बचा हुआ पीस कपड़ा है Trouser के साथ का तो आप वो यूज़ कर सकती हैं। अब ये देखिए मैं चेपी का एक पीस लूँगी यहाँ पर, सात इंच इसकी चौड़ाई है। इसको मैं फिर से इस तरीके से फोल्ड करूँगी। तो यहाँ पर हमने नेक की कटिंग करनी है। तो नेक की चौड़ाई मैंने यहाँ पर ढाई इंच रखनी है और नेक की डीप तीन इंच रखनी है। तो इस तरीके से हम गुलाई की शेप दे देंगे और यहीं से हम नेक की कटिंग कर लेंगे। बहुत प्यारी और आसान तरीके के साथ ये कुर्ती तैयार होगी और इसका Neck design जो तैयार होगा ना वो बहुत ही प्यारा ज़बरदस्त तैयार होगा। अब इस फैब्रिक के ऊपर हमने इस नेक को पेस्ट कर लेना है आयरन की मदद से और सेंटर वाला पार्ट सेंटर में ही रखना है। तो ये देखिए मैंने आयरन की मदद से इसे अच्छे से पेस्ट कर लिया है। अब सेंटर वाली जो सिलाई मैंने यहाँ पर लगाई थी वो सेंटर में ही बिल्कुल आनी चाहिए अगर आपने भी सिलाई लगाई है तो, वरना अगर आपके पास सिलाई के बगैर फैब्रिक है तो बहुत अच्छा है, तो वो आप वही यूज़ कर सकती हैं। तो ये देखिए यहाँ से नेक पेस्ट करने के बाद इस तरीके से मैंने तिरछा कटिंग करना है, कुछ इस तरीके से। ये देखिए मैंने तिरछी लाइन ड्रॉ कर ली है यहाँ से। अब इसी लाइन से मैंने कटिंग नहीं किया फैब्रिक को, इसको हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। ऊपर से जो इसकी चौड़ाई है टोटल ये देखें चार इंच है और नीचे से टोटल इसकी चौड़ाई है वो है ढाई इंच। अब ये देखें इस फैब्रिक को दोनों तरफ से इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ से मैं गम की मदद से चिपका लूँगी इस फैब्रिक को, या आप अच्छे से प्रेस कर लें। दोनों तरफ से मैंने फैब्रिक को फोल्ड कर दिया है। अब सबसे पहले हमने यहाँ पर लेसिस को स्टिच करना है। सेंटर में मैंने लेस को इस तरीके से रखना है, जो अंटर जो सेंटर में जो जोड़ था उसके इर्द गिर्द मैंने लेस को स्टिच कर लिया है। उसके बाद हमने टॉप पार्ट का फ्रंट वाला पार्ट लेना है और यहाँ पर भी हमने इसको फोल्ड करके इस पार्ट को तो तह का निशान एक बिठा लिया आयरन की मदद से। अब इस टॉप पार्ट को उल्टा रखेंगे और नेक को भी इस तरीके से उल्टा रखेंगे और सेंटर वाला पार्ट बिल्कुल सेंटर में ही आना चाहिए जो तह का निशान हमने बिठाया था। और यहीं से हम नेक के इर्द गिर्द सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद सेंटर से एक्स्ट्रा फैब्रिक की हम कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पर हमने छोटे छोटे कट लगा देने हैं ताकि जो नेक है वो सीधी साइड की तरफ इजीली फोल्ड हो सके।
अब हमने इस नेक को सीधी साइड की तरफ अच्छे से फोल्ड करके इसको अच्छे से हम प्रेस कर लेंगे और नेक के ऊपर आपने बिल्कुल किनारे के साथ साथ सेम धागे की सिलाई लगा देनी है और यहाँ से भी दोनों तरफ हमने सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद दोनों तरफ हमने ये देखें जो डिज़ाइन है उसके इर्द गिर्द हमने लेस को स्टिच कर देना है। तो ये देखें जी यहाँ पर मैंने लेस को दोनों तरफ स्टिच कर दिया है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक की हम कटिंग कर देंगे ऊपर से भी और नीचे से भी। तो यहाँ पर नेक कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर हमने बैक वाला पार्ट लेना है। तो बैक वाले टॉप पार्ट को हमने शोल्डर स्टिच करने हैं दोनों को आपस में मिलाकर, और यहाँ पर हमने बैक वाले नेक को तैयार करना है बटन टेक के साथ। तो ये देखें जी मैंने शोल्डर को ज्वाइंट करके बैक वाला नेक कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पर मैंने बटन भी लगा दिया है। अब यहाँ पर हमने स्लीव्स को स्टिच करना है। तो स्लीव्स को हमने फ्रंट से इस तरीके से बारीक फोल्ड करके तो सिलाई लगा देनी है और उसके ऊपर हम इस तरीके से लेस को स्टिच कर देंगे। दोनों स्लीव्स के ऊपर हमने लेस को स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर हमने स्लीव्स को टॉप पार्ट के साथ ज्वाइंट करना है इस तरीके से। सेंटर में जितनी भी चुनट्स आएँ उतनी आप चुनट्स यहाँ पर डाल लें। ये देखें इस तरीके से सेंटर में चुनट्स डालकर तो यहाँ पर हमने स्लीव्स को स्टिच कर लेना है। तो ये देखें स्लीव्स को मैंने यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर हमने कुर्ती का जो बॉटम पार्ट है उसको हमने यहाँ पर स्टिच करना है। उसको सबसे पहले हम तैयार करेंगे क्योंकि हमने नायरा कट कुर्ती तैयार करनी है। तो यहाँ पर हमने दोनों तरफ ये देखें सबसे पहले हमने बॉटम पार्ट को घेर को इस तरीके से फोल्ड करके तो ये दोनों तरफ दोनों सिरे ये देखें इस तरीके से यहाँ पर मैं तकरीबन ढाई इंच का निशान लगाकर छोटा सा कट लगा दूँगी। गौर से यहाँ से आपने देखना है, कुछ इस तरीके से आपने छोटा सा कट लगाना है दोनों पार्ट पर। दूसरा पार्ट भी हम दूसरा घेर भी लेंगे, वहाँ पर भी हमने खुली वाली साइड की तरफ इस तरीके से छोटा सा कट लगा दिया। कट लगाने के बाद ये देखें यहाँ पर हमने लेस को स्टिच करना है। अब किस तरीके से लेस को स्टिच करना है ये देखें, अगर आपके पास लेस ज़्यादा है तो आप नीचे घेर पर भी लगा सकती हैं, अगर लेस आपके पास पूरी है तो आप सिर्फ चौक पर ही ये लेस को स्टिच कर लें। अब ये देखें यहाँ से आपने लेस को स्टिच करना स्टार्ट करना है। अभी देखें जहाँ तक हमने कट लगाया था उसी कट से हमने फैब्रिक को अंदर की तरफ फोल्ड करके तो इसके ऊपर लेस को रखकर इस तरीके से स्टिच करना है। लेकिन जो ढाई इंच का हमने फासला छोड़ा था ऊपर से कट वाला उतना पार्ट हमने छोड़ देना है और बाकी नीचे से फैब्रिक को फोल्ड करके तो इसके ऊपर इस तरीके से लेस को रखना है और यहाँ से हमने डबल सिलाई के साथ लेस को स्टिच कर देना है। अगर आपके पास लेस ज़्यादा है तो आपने इस तरीके से नीचे की तरफ लेस को मोड़ कर ये देखें इस तरीके से लेस को मोड़ कर और फैब्रिक को भी साथ ही मोड़ कर तो इसके ऊपर लेस को स्टिच कर देना है।
तो ये देखें, यहाँ पर मैंने लेस को स्टिच कर लिया है। मैंने सिर्फ चौक पर ही लेस को स्टिच किया है, फ्रंट और बैक साइड के घेर पर, क्योंकि नीचे जो दामन पर लेस लगाने के लिए मेरे पास लेस नहीं थी, इसलिए जितनी लेस थी मैंने चौक पर ही लगा दी। अब यहाँ पर आपने जितनी फिटिंग रखनी है ना, उतनी फिटिंग पर निशान लगाकर और वहीं से उसी निशान के ऊपर इस तरीके से लेस वाला पार्ट रखना है और यहाँ से आपने चुनट्स डालकर तो ये स्टिच कर देना है फ्रंट और बैक साइड का घेर। तो दोनों साइडों से आपने एक एक इंच का फासला छोड़कर फिर चुनट्स डालना स्टार्ट करनी है। ये देखें, इस तरीके से दोनों तरफ से एक एक इंच का फासला छोड़कर मैंने चुनट्स डाल दी हैं। फ्रंट और बैक साइड का घेर यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर आपने फिटिंग की सिलाई कुछ इस तरीके से लगानी है। यहाँ पर आपने गौर से देखना है। ये देखें, इस तरीके से अपने फ्रंट और बैक साइड के घेर को आपस में मिलाना है और स्लीव से आपने फिटिंग की सिलाई स्टार्ट करनी है और यहाँ तक लेकर आनी है। जहाँ तक मैंने कट लगाया था, बताया था आपको ढाई इंच का फासला जहाँ तक छोड़ा था कट का, वहाँ तक आपने सिलाई ख़त्म करनी है। ये देखें, यहाँ तक दोनों तरफ से आपने इसी तरीके से फिटिंग की सिलाई लगा देनी है। ये देखें, मैंने फिटिंग की सिलाई लगा दी है सिर्फ कट तक। पूरे चौक पर आपने सिलाई नहीं लगानी, बाकी चौक सारा खुला ही रहने देना है। अब हमने ये देखें कुर्ती को सीधा किया और ये देखें इस तरीके से इसकी लुक आ जाएगी। इसे हम नायरा कट कुर्ती यानी कि नायरा कुर्ती भी कहते हैं और ओपन चाक वाली कुर्ती भी कहते हैं। अब ये देखिए, मैंने डोरियाँ पहले से बनाकर रखी थी। इन डोरियों को आपने कुछ इस तरीके से दोनों साइडों में स्टिच करना है। ये देखें, इस तरीके से डोरी का दरमियान वाला पार्ट लेना है और यहाँ पर डोरी को इस तरीके से रखना है और यहाँ पर आपने सिलाई के साथ पक्का कर देना है दोनों तरफ डोरियों को। तो ये देखिए, मैंने सिलाइयों के साथ डोरियों को भी पक्का कर दिया है और यहाँ पर हमारी कुर्ती कंप्लीट हो गई है, स्टिच हो गई है। अब ये डोरियों को आपने कुछ इस तरीके से बेबी के पहनाने के बाद गिरा दे देनी है फ्लावर की शेप में। तो बहुत ही प्यारा ड्रेस बनकर तैयार हो जाएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप। मैंने इसके साथ का जो Trouser था कटिंग किया हुआ था वो भी स्टिच कर लिया है। कटिंग तो Trouser की आपने देख ही ली थी, Stitching मैंने इसलिए नहीं दिखाई क्योंकि यहाँ पर वीडियो बहुत लॉन्ग हो जानी थी। सेम इसी तरीके से आप बड़ी बच्ची की भी कुर्ती तैयार कर सकती हैं। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट्स में बताइएगा। इसके अलावा मेरे चैनल Sweet Doll's का विज़िट करना मत भूलिएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको इससे भी प्यारे प्यारे ज़बरदस्त न्यू फ्रॉक डिज़ाइन मिलेंगे और हर एज की बच्ची के फ्रॉक डिज़ाइन मिलेंगे। Neck design, कैपरी डिज़ाइन, जो भी डिज़ाइन आप देखना चाहें बहुत इजी तरीके के साथ बनाए गए हैं डिज़ाइन, जो आपको आसानी से समझ आ सकेंगे और ख़ुद आप घर पर आसानी से स्टिच कर सकेंगी। तो ये देखिए, यहाँ पर कैपरी की डिज़ाइनिंग मैंने आपको दिखाई है। मैंने छः इंच का पोंचा रखकर यहाँ पर प्लेट्स डाली थी। यहाँ आप पोंचे पर पट्टियाँ भी लगा सकती हैं कुर्ती के साथ की। तो वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। अल्लाह हाफिज़।